गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके प्यारे से YouTube channel study circle 2.0 में। सो, कैसे हैं दोस्तों आप लोग? आई होप सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। सो, दोस्तों आज हम फिर से स्टडी करेंगे Applied Mathematics first, ओके। और Applied Mathematics first में दोस्तों हमारा चल रहा है differentiation, और differentiation का ये आपका लेक्चर नंबर सेवन है, ठीक है। कौन सा लेक्चर है दोस्तों? ये आपका लेक्चर नंबर सेवन है, ठीक है। आपके छः लेक्चर जो है मैं आपको differentiation से रिलेटेड डाल चुका हूँ, ठीक है ना। तो उन लेक्चर्स को आपको जा करके बहुत ही बढ़िया तरीके से क्या करना है, देख लेना है, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों आपका differentiation वाला पार्ट, क्योंकि आपको पता ही है कि आपके एग्जाम में जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं वो differentiation से ही आते हैं, ठीक है ना। बाकी मैथ आपकी एक तरफ और आधी मैथ आपकी एक तरफ, ठीक है। differentiation ही पढ़ लेंगे तो आप उसी में क्या हो जाएंगे, पास हो जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए differentiation को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है और हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करना है जो क्वेश्चंस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ उसको, ठीक है। तो दोस्तों differentiation में अगर हम बात करें तो हमारा चल रहा है लघुगणकीय avkalan, ठीक है। क्या चल रहा है दोस्तों? लघुगणकीय avkalan, ठीक है, यानी कि लॉगरिथम differentiation, ओके। और आज हम इसमें जो नेक्स्ट टाइप क्वेश्चन आपका आता है एग्जाम में उसको हम कवर करने वाले हैं। कल हमने जो क्वेश्चन सॉल्व किए थे दोस्तों उसमें हमने देखा था कि अगर आपका चर के ऊपर चर घात है उस टाइप के क्वेश्चन को हमने क्या है सॉल्व करना सीखा था। और आज हम देखेंगे टाइप टू के क्वेश्चन को। टाइप टू का क्वेश्चन किस तरीके से होगा चलिए देखते हैं। तो पहले मैं क्वेश्चन नोट कर दूं आपके सामने। क्वेश्चन है दोस्तों y is equal to x minus three, x minus four, x minus five, ठीक है। इसमें क्या है, इसमें आपका देखिए ये, ये हो गया, दूसरा टर्म ये हो गया, तीसरा टर्म ये हो गया, ये आपके इनटू में दिए हैं। क्या दिए हैं? इनटू में दिए हैं आपके, ठीक है, समझ आए ना। तो ऐसी कंडीशन में दोस्तों देखिए, एक तो हमारे पास मेथड ये रहता है कि हम सभी का मल्टीप्लाई करें पहले तो, ठीक है। माइंड हर किसी का काम कर रहा होगा ऐसा कि हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, बाद में differentiation कर देंगे। लेकिन अगर ऐसा ना करें तो यहाँ हम लोग क्या कर सकते हैं दोस्तों, लघुगणकीय avkalan का यूज कर सकते हैं, ठीक है। और लघुगणकीय avkalan इसका हम लोग यूज कैसे करते हैं तो आपको पता है कि सबसे पहले हमें लॉग लेना पड़ता है। तो प्रोसेस वही है सारी की सारी, बस क्वेश्चन देने का तरीका बदल गया। यहाँ घात के ऊपर घात होती थी, यानी चर के ऊपर चर होता था, बट यहाँ इनटू में है सारे के सारे, ठीक है। तो लॉग आपको लेना ही पड़ेगा, वैसे का वैसा ही है, वो तीनों स्टेप आपके वैसे ही। पहले लॉग लेंगे, ठीक है, फिर सॉल्व करेंगे, फिर differentiation कर देंगे, चौथा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ लॉग लेंगे तो लॉग वाई हो जाएगा, यहाँ जब लेंगे दोस्तों तो ये हो जाएगा log x minus three, x minus four और आपका एक्स माइनस फाइव, करेक्ट, समझ गए दोस्तों। अब देखिए यहाँ फॉर्मूला आपका कौन सा यूज होगा, यहाँ बन रहा है log a into log b into log c, तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, log a plus log b plus log c, ठीक है। तो मैं इसको डायरेक्ट नोट करता हूँ, log a plus log b plus log c. Okay, इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब बस क्या करिए, differentiation कर दीजिए। तो differentiation with respect to x क्या आ जाएगा दोस्तों आपका, आपका देखिए यहाँ हमें x के रिस्पेक्ट में करना है, यानी कि d अपॉन डी एक्स, तो यहाँ लगा दीजिए d अपॉन डी एक्स इसके आगे, तो ये हो गया लॉग y, इसके आगे लगाएंगे तो d upon d x log x minus three plus d upon d x log x minus four plus एक और बचा हुआ है यानी d अपॉन डी एक्स, और यहाँ लॉग छूट रहा है तो आप लॉग लगाइए पहले log x minus five. Okay, इतना आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। ये लॉग आपका रखा हुआ है। अब differentiation कर दीजिए, बिल्कुल ही सिंपल है। यहाँ लॉग वाई का क्या होगा, पहले वन अपॉन वाई होगा, ठीक है, फिर वाई का d y upon d x होगा। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ हमें करना है लॉग एक्स का, तो पहले इस पूरे टर्म को एक्स मानेंगे तो इसका हो जाएगा वन अपॉन एक्स यानी कि एक्स माइनस थ्री। इसके बाद अंदर वाला जो सब फंक्शन है उसका भी करना है, तो एक्स माइनस थ्री का differentiation क्या होगा, एक्स का वन और थ्री अचर है तो इसका जीरो हो जाएगा, करेक्ट। प्लस इसका कितना होगा लॉग एक्स के हिसाब से वन अपॉन एक्स यानी एक्स माइनस फोर, और इसका भी करेंगे तो इसका वन माइनस का जीरो हो जाएगा, ठीक है। प्लस इसका करेंगे तो इसका भी वन अपॉन एक्स और x minus one upon x यानी एक्स माइनस फाइव, ठीक है, इतना आप समझिए। और यहाँ हो जाएगा आपका एक्स का वन माइनस का जीरो, ठीक है। ये देखिए ये दिया है लॉग एक्स, तो one upon x x minus five into x minus five यानी इसका भी करेंगे तो एक्स का वन माइनस अचार है तो जीरो, ठीक है। तो यहाँ से कितना मिल गया आपको one upon x minus three plus one upon x minus four plus one upon x minus five, okay. और ये है दोस्तों आपका d y upon d x upon one upon y के इक्वल। तो मैंने बताया था कि बाद में आपको इस वाई का वैल्यू भी रखना होता है, तो सबसे पहले तो इसको इस साइड लाएंगे, कहाँ लाएंगे, इस साइड लाएंगे। तो ये सारी वैल्यूज़ आपकी कितनी हो जाएगी, ये सारी आपकी वैल्यूज़ रहेगी one upon x minus three plus one upon x minus four plus one upon x minus five, और यहाँ इंटू में आपका दोस्तों कितना आ जाएगा वाई, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा d y upon d x, और इस वाई की जो वैल्यू है वो आप क्वेश्चन से देख करके रख देंगे, ये रही आपकी पूरी की पूरी वाई की वैल्यू, ठीक है, x minus three, x minus four और एक्स माइनस फाइव।
X minus four, x minus three, x minus five, और यहाँ से हो जाएगा x minus three, x minus four, x minus five, और ये आपका, ठीक है, d y upon d x हो जाएगा। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना रहेगा जब आपका क्या हो, इनटू में दिए गए हो, ठीक है। यहाँ चर के ऊपर चर की घात थी, बट यहाँ सारे के सारे जो हैं आपके इनटू में हैं, ठीक है, यानी कि आपके गुणा में रखे हैं। तो आपको लॉग वैसे ही लेना है जैसे हम लोग लेते थे, और यहाँ बस फॉर्मूला आपका जो है चेंज हो जाएगा। यहाँ होता था लॉग एक्स पावर एन का, तो एन एक्स और फिर लॉग एक्स आता था, ठीक है। लेकिन यहाँ क्या होगा, यहाँ आपका log a into, log a into b into c का यूज़ होगा, तो log a log b log c, इसके बाद differentiation कर दीजिए, बिल्कुल ईजी है, ठीक है। तो ये देखिए पूरा का पूरा क्वेश्चन, ये है आपका दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। कर लीजिए इसको जल्दी से नोट, बिल्कुल ही इजी क्वेश्चन है, ओके। चलिए अब हम बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, चलिए इसमें मैं थोड़ा सा हिंट देता हूँ आपको। इसी टाइप का क्वेश्चन है। क्वेश्चन दिया है दोस्तों y is equal to sine x into sine two x into sine three x, ये क्वेश्चन दिया है। इसका भी differentiation करना है, तो कैसे करेंगे आप लोग। देखिए sine x into sine two x into sine three x है, यानी कि क्या है आपके इंटू में दिए गए हैं सारे के सारे। तो फिर से आपको वाई, यहाँ क्या करना पड़ेगा, लॉग लेना पड़ेगा, तो यहाँ हो जाएगा लॉग वाई। यहाँ देखिए मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ हो जाएगा log a into b into c, यानी कि आपका क्या हो जाएगा लॉग ए इंटू बी। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, log a plus log b plus log c, तो हो जाएगा log sine x log sine two x log sine three x, ठीक है। आई होप इतना तो समझ में आपको आ ही गया होगा। अब यहाँ से क्या करना है, differentiation with respect to x, तो यहाँ लगा दीजिए d upon d x log y, d upon d x log sine x, d upon d x, d upon d x log sine two x plus d upon d x log sine three x, ठीक है। इतना समझ में आ गया, ये आपका लॉग लिखा हुआ, ठीक है। ये देखिए log sine two x, log sine two x plus यहाँ से d upon d x log sine three x. अब करेंगे differentiation तो इसका हो जाएगा वन अपॉन वाई, वाई का d y upon d x, ठीक है, इज इक्वल टू इसका करना है लॉग साइन एक्स का, तो लॉग एक्स के हिसाब से तो ये वन अपॉन एक्स होगा, यानी कि वन अपॉन साइन एक्स। इसके बाद साइन एक्स का भी करना है, सब फंक्शन है, ये आपका सब फंक्शन है, तो पहले लॉग एक्स पूरा तो वन अपॉन एक्स और एक्स का वैल्यू साइन एक्स है तो ये आ गया, फिर साइन एक्स का तो कॉस एक्स, ठीक है, प्लस यहाँ है लॉग साइन टू एक्स, तो इस पूरे को एक्स मानेंगे पहले तो one upon sine two x, और फिर साइन टू एक्स का भी करना है तो कॉस टू एक्स आएगा, लेकिन उसका भी सब फंक्शन है, सब फंक्शन तो यहाँ भी था लेकिन एक्स का तो वन होता तो मैंने लिखा नहीं, लेकिन यहाँ टू एक्स का करना पड़ेगा तो इंटू टू भी आ जाएगा, ठीक है। प्लस यहाँ से आपका कितना हो जाएगा लॉग एक्स के हिसाब से वन अपॉन एक्स यानी कि साइन थ्री एक्स, ठीक है, इंटू साइन थ्री एक्स का भी करना है तो कॉस थ्री एक्स और फिर थ्री एक्स का भी करना है तो थ्री, ठीक है, कितना इजी है। चलिए अब यहाँ से कितना आ जाएगा, ये यहाँ से हो जाएगा कॉस एक्स बटे साइन एक्स यानी कि कॉट एक्स प्लस टू, ये देखिए cot two x plus three cot three x, okay. और यहाँ से जब d y upon d x निकालेंगे दोस्तों तो यहाँ से आपका ये जो वाई है यहाँ इन टू में आ जाएगा, ठीक है ना, बाद में, समझ रहे हैं। तो इस वाई की जो वैल्यू है क्वेश्चन में कितनी दी गई है, ये रही क्वेश्चन की वैल्यू, तो जब यहाँ रखेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, ये है आपका वैल्यू, यानी कि sine x sine two x sine three x और जो बाकी का जो वैल्यू है cot x two cot two x three cot three x, ठीक है। तो ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, और इज इक्वल टू आपका d y upon d x दोस्तों चला आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को आप लोग समझ लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन समझने पर ध्यान दीजिएगा, नोट करने पर बिल्कुल भी नहीं, पहले क्वेश्चन समझेंगे और फिर उसके बाद लगाएंगे, ठीक है। तो इसको कर लीजिए जल्दी से नोट और फिर हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है y is equal to e पर power x into log base e x into tan x, ठीक है। इसको करना है आपको डिफ्रेंशिएट, और वो भी विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो लॉग ले लीजिए सबसे पहले तो लॉग वाई, यहाँ से कितना हो जाएगा लॉग ई पर power x log base e x और इंटू टेन एक्स, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा log a into b into c का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, लॉग ई पर पावर एक्स इंटू लॉग और यहाँ ब्रैकेट में कर सकते हैं लॉग बेस ई एक्स, ठीक है, ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना हो। ये लॉग ई और ये पूरी एक्स की वैल्यू, ठीक है, और प्लस यहाँ से हो जाएगा log base e tan x, ठीक है। तो ये log a plus log b plus log c, ठीक है, और इज इक्वल टू हो जाएगा लॉग वाई, ठीक है। अब आपको करना है differentiation, तो differentiation with respect to x, okay. तो यहाँ से हो जाएगा d upon d x of log y, d upon d x of log e पर power x plus d upon d x of log e पर पावर तो नहीं है, लॉग बेस ई एक्स दिया, ठीक है, plus d upon d x log base e tan x, ठीक है। यहाँ कन्फ्यूजन हो रही हो तो इसको भी ब्रैकेट में रख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि ये एक्स की वैल्यू है। तो करिए differentiation, इसका तो हो जाएगा one upon y d y upon d x, इसका कितना होगा, इसका दोस्तों दिया है लॉग, ठीक है, और ये आपका कितना दिया है दोस्तों, थोड़ा सा मैं एक बार चेक कर लूँ, ई पर पावर एक्स दिया है, नो प्रॉब्लम। तो ये देखिए पूरा ये आपका एक्स होगा, यानी कि आपका कितना हो जाएगा वन अपॉन एक्स, तो ई पर पावर एक्स, ठीक है। इसके बाद ई पर पावर एक्स का फिर से करना पड़ेगा, तो ई पर पावर एक्स का ई पर पावर एक्स और एक्स का करेंगे तो एक हो जाएगा, प्लस इसका करेंगे तो ये लॉग और ये एक्स, तो वन अपॉन एक्स यानी one upon log base e x होगा, ओके। इसके बाद देखिए इस लॉग का कंप्लीट, लेकिन अंदर भी एक लॉग है तो लॉग बेस ई एक्स, इसका कितना होगा वन अपॉन एक्स, और फिर एक्स का तो एक ही होगा, प्लस ये दिया है लॉग बेस ई और ये पूरा एक्स होगा, तो वन अपॉन एक्स यानी वन अपॉन टेन एक्स, बाहर का कंप्लीट अंदर का करेंगे टेन एक्स, टेन एक्स का कितना हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, और फिर एक्स का करेंगे तो वन होगा, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इससे इसको काट दिया, one plus one upon x log base e x, okay, plus यहाँ से हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स बटे टेन एक्स, ठीक है। अब इसका कैलकुलेशन करना है तो कर सकते हैं, नहीं करना है तो कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट रख दिया करो। आपको लगता है कि मेरे पास टाइम है मैं कर सकता हूँ तो कर दो। और ये अब देखिए वाई यहाँ लाना है तो यहाँ ला दिया मैंने, वन प्लस sec square x बटे में टेन एक्स। ओके, अब y का वैल्यू जो दिया है वो आप यहाँ रख दीजिए, कितना दिया है, ये रहा पूरा वैल्यू, ई पर power x log base e x into tan x, e पर power x log base e x और इंटू टेन एक्स, और अंदर है one plus one upon x log base e x plus sec square x बटे में टेन एक्स, ठीक है ना। और ये d y upon d x का आपका वैल्यू हो जाएगा, ठीक है ना। तो कर लीजिए फिर जल्दी से इस क्वेश्चन को भी नोट आउट। ये रहा आपका स्टार्टिंग से पूरा का पूरा क्वेश्चन दोस्तों। ओके, अब इसको आप लोग सॉल्व कर लेना, मैंने जैसा कि बताया इसको आप लोग सॉल्व कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। इसको करेंगे कैसे करेंगे, इसको करेंगे one upon cos square x और इंटू टेन एक्स है तो इसको कर लीजिए साइन एक्स और ऊपर पहुंचा दीजिए कॉस एक्स को, ठीक है। तो यहाँ से एक कैंसिल हो जाएगा तो कितना आ जाएगा, sine x into cos x, इसकी जगह रख देना, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ, ठीक है। समझ रहे हैं ना कितना आ जाएगा, one upon sine x into cos x रख देना इस पूरे टर्म की जगह, और नहीं भी रखना तो कोई दिक्कत नहीं है, आंसर आपका करेक्ट है। तो देख लो इस क्वेश्चन को आप लोग जल्दी से, और फिर हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये देखिए, ये रहा आपका क्वेश्चन, ये देखिए। चलिए तो फिर मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए दोस्तों, अब दोस्तों देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इस क्वेश्चन को क्या करेंगे, थोड़ा अच्छे से पढ़ेंगे। क्वेश्चन में देखिए कुछ अलग तरीके से दिया है, y is equal to one upon x plus a और दिया है दोस्तों x plus b x plus c, ठीक है। इसको करना है आपको differentiate with respect to x। किसके रिस्पेक्ट में करना है आपको, करना है दोस्तों x के रिस्पेक्ट में। तो इसका क्या होगा सॉल्यूशन, चलिए देखते हैं। प्रोसेस वही है, लघुगणक का ही सवाल है, करना कैसे है। तो प्रोसेस पहली वही मैंने बताई है कि लॉग लेंगे सबसे पहले तो। तो भैया यहाँ तो लेना पड़ेगा लॉग, लॉग वाई मैंने कर दिया, यहाँ भी मैंने ले रखा है तो यहाँ से हो जाएगा वन और अपॉन में चला जाएगा x plus a x plus b x plus c, ठीक है। समझ गए इतना। अब मुझे बताइएगा कि कौन सा लॉग का फॉर्मूला यहाँ ओपन हो रहा है। यहाँ ओपन हो रहा है दोस्तों लॉग ए, और इस पूरे को अगर हम थोड़ी देर के लिए बी मान लें, कितना मान लें बी, तो लॉग ए बटे बी का फॉर्मूला खुल रहा है तो कितना होता है लॉग ए यानी कि वन माइनस हो जाएगा लॉग बी, और लॉग बी की वैल्यू पूरी रखेंगे X plus A x plus B x plus C, okay, log base e y, correct. लेकिन इसका भी तो कुछ ओपन कर सकते हैं हम लोग, क्या कर सकते हैं, log A into B into C, तो ये ओपन हो जाएगा लॉग ए यानी एक्स प्लस ए, ठीक है, और प्लस आना चाहिए, लेकिन दोस्तों अब बाहर माइनस है तो मैं सबका साइन यहीं से चेंज करता हुआ चलता हूँ। Log base e x plus B log base e x plus C, और यहाँ था log base e one log base e y. देख लीजिएगा, कहीं भी कन्फ्यूज़न हो तो बता दीजिए, ठीक है, कहीं भी कन्फ्यूज़न हो तो बता दीजिएगा मुझे, कुछ भी नहीं करा। यहाँ से मैंने लॉग ले लिया, मैंने फिर इसके बाद दोस्तों क्या कर दिया, लॉग ए और इस पूरे को बी माना, तो लॉग ए बटे बी का फॉर्मूला खोला, क्या होता है, log A minus log B. अब जो लॉग बी आया था ना, उसका मैंने क्या करा, log A into B into C का फॉर्मूला खोला, तो log A plus log B plus log C, but minus था तो ये सबको माइनस कर दिया। अब ये लॉग एक है तो इसका मान लो जीरो ही हो जाएगा, तो इसको हम यहीं से क्या कर लें, हटा दे रहे हैं। अब कर दीजिए differentiation with respect to x, तो इसका कितना हो जाएगा, d upon d x of log base e y, इसका हो जाएगा d upon d x of minus का log base e x plus B minus का, यहाँ से हो जाएगा d upon d x of किसका करना है, माइनस का log base e x plus C. Okay, समझ गए इतना। चलिए अब कर दीजिए differentiation, तो इसका हो जाएगा दोस्तों one upon y d y upon d x, इसका माइनस बाहर आ जाएगा तो माइनस, अब देखिए यहाँ से हो जाएगा लॉग एक्स, तो हो जाएगा वन अपॉन एक्स का value x plus B, function का कंप्लीट। अब बचा सब फंक्शन यानी एक्स प्लस बी, तो एक्स प्लस बी में एक्स का करेंगे तो वन और बी का जीरो, तो मैं इसको सीधा वन ही कर देता हूँ, या आप चाहें तो वन प्लस जीरो कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। माइनस यहाँ पर भी लॉग एक्स हो रहा है यानी कि one upon x plus C, ये हो गया वन अपॉन एक्स, अंदर का करेंगे तो एक्स का वन सी का ज़ीरो, ये इतना कंप्लीट। यहाँ से कितना हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ कितना आ रहा है वन अपॉन माइनस का one upon x plus B minus का one upon x plus C. Okay, इसके बाद आपको करना क्या होगा, छोटी सी प्रोसेस आपकी और बची हुई है। ये जो वाई आपका आया हुआ है ना, ये जो वाई आया हुआ है, इसको यहाँ ट्रांसफ़र कर दीजिए, ठीक है, समझ गए इतना। अब इस वाई की वैल्यू दोस्तों आप क्या करिए, ये जो आपको क्वेश्चन यहाँ दिख रहा है, यहाँ जो ये दिख रहा है, ये पूरा का पूरा उठा करके यहाँ रख दीजिए। अब देखिए जगह नहीं बची हुई है, या तो फिर मुझे नेक्स्ट पेज में सॉल्व करना पड़ेगा, लेकिन अगर आप समझ रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। इस वाई की जगह ये पूरी वैल्यू उठा करके रख दीजिए। तो थोड़ा सा मैं यहाँ नोट करता हूँ, यहाँ से हो जाएगा one upon x plus a x plus b x plus c. Okay, अब देखिए अगर मैं अंदर से कॉमन ले लूँ माइनस यहाँ, तो यहाँ हो जाएगा one upon x plus b plus one upon x plus c, ठीक है ना। तो ये नोट कर लीजिए, फाइनल आंसर आपका आ चुका है, ठीक है, इस क्वेश्चन का। तो ये क्वेश्चन भी आप लोगों का हो गया कंप्लीट। कर लीजिए जल्दी से इसको नोट। ये देखिए ये रहा पूरा का पूरा क्वेश्चन। स्क्रीन पर तो नहीं आ पा रहा है तो थोड़ा सा ये देख लीजिए, फिर ये देख लीजिए, ठीक है। चलिए चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और ये लगाइए आप लोग very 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 most I M P, ठीक है। क्वेश्चन दिया है दोस्तों y is equal to x plus one का स्क्वायर रूट के अंदर x माइनस वन अपॉन दिया है x प्लस टू का होल क्यूब ई पर पावर x। ये क्वेश्चन है। यहाँ देखिए आपके जो चर दिए हैं वो इनटू में भी हैं, डिवाइड में भी हैं, सारी प्रोसेस कर दी एक ही क्वेश्चन में। अभी जो हम अलग अलग पढ़ करके आ रहे थे ना कि अगर इनटू में है तो फर्स्ट इंटू सेकंड का लगाएंगे, यहाँ भी फर्स्ट इंटू सेकंड का लगाएंगे, फर्स्ट अपॉन सेकंड का लगाएंगे, लेकिन इसमें सारा का सारा कर दिया उसने, फर्स्ट अपॉन सेकंड भी रख दिया, ठीक है, फर्स्ट इंटू सेकंड भी रख दिया। तो करेंगे कैसे, तो यहाँ हमारा काम आएगा लघुगणकीय avkalan। कैसे करेंगे, लॉग लेंगे सबसे पहले, तो यहाँ से हो जाएगा लॉग वाई, यहाँ देखिए लॉग एक्स प्लस वन का स्क्वायर, और थोड़ा सा स्पीड में समझेंगे ताकि वीडियो जो है आधे घंटे से ज़्यादा ना हो, ठीक है। चलिए एक्स प्लस टू का होल क्यूब ई पर पावर एक्स, ठीक है, इतना समझ गए आप लोग। अब देखिए अब क्या होगा, अब यहाँ फॉर्मूला लगाएंगे लॉग ए अपॉन बी का, तो कितना हो जाएगा लॉग ए यानी कि एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर और रूट के अंदर एक्स माइनस वन, ओके, ये हो गया लॉग ए। अब माइनस करना है लॉग बी, तो हो जाएगा एक्स प्लस टू का होल क्यूब ई पर पावर एक्स, ठीक है। अब लगाएंगे log a into log b का, तो यहाँ इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ रहे हैं हम लोग, बाद में उसको पिकअप कर लेंगे, ओके। तो लॉग एक्स प्लस वन का स्क्वायर, ठीक है, अब यहाँ प्लस करना है तो लॉग x minus one minus यहाँ करना है लॉग एक्स प्लस टू का क्यूब। देखिए फॉर्मूला वही है log a into log b का, यहाँ भी ए इंटू बी ही करा है। अब यहाँ प्लस करना तो ये माइनस क्या करेगा, इसको माइनस कर देगा, यानी लॉग बेस ई पर पावर एक्स हो जाएगा, ठीक है। समझ गए आप लोग, कोई कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए आप लोगों को। चलिए अब दोस्तों हम यहाँ क्या कर सकते हैं, देखिए मैं एक प्रोसेस कर रहा हूँ बहुत ही छोटी सी, चलिए इसको भी हम साथ ही में ले लेते हैं, ऐसा ना हो छूट जाए, ठीक है। अब यहाँ क्या कर सकते हैं, यहाँ जो लॉग बेसी है इसको हम रखे रहें, या आप कहें तो मैं इसको आगे ले सकता हूँ, क्योंकि लॉग एक्स पर पावर एन का फॉर्मूला क्या होता है, एन एक्स, ठीक है, एन, और ये फिर पूरा एक्स हो गया या लॉग हो गया और ये पूरा एक्स हो गया, ठीक है। इसी तरीके से मैं अगर इसको लिखना चाहूँ, देखिए इस पर पूरे का एक बटा दो है तो एक बटा दो आगे लॉग बेसी एक्स माइनस का वन, ओके, ये तीन आगे log base e x plus two आएँगे, इसको करूँगा तो ये माइनस का एक्स आएँगे, यहाँ से हो गया लॉग बेस ई और ये पहले से ई है तो ये तो कैंसिल ही हो जाएगा, माइनस का केवल एक्स यहाँ से हमें मिलने वाला है। अब कर दीजिए differentiation with respect to x, तो यहाँ से d upon d x of log base e y is equal to d upon d x of two log base e x plus one, ठीक है, थोड़ा सा देखना काफ़ी लंबा स्टेप बनने वाला है, plus d upon d x of एक बट्टा दो log base e x minus one, ठीक है, minus d upon d x three log base e, ये देखिए आ गया, ओके। चलिए minus d upon d x of x, अब देखिए ये तो कट गया था ना अपना, तो हम एक्स को ही ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए लॉग ई है और यहाँ बेस में भी ई है तो आपका गया, ठीक है। चलिए अब यहाँ से differentiation कर दीजिए, और ये आपका दोस्तों यहाँ से differentiation होकर के क्या बनेगा, ये आपका बन जाएगा वन अपॉन वाई और log y d y upon d x, ये बनेगा one upon y d y upon d x, ठीक है, समझ रहे हैं ना, लॉग वाई का वन अपॉन वाई और वाई का d y upon d x. इसके बाद यहाँ से देखिए दो तो अचर पद है तो बाहर कर लिया, ये बन गया लॉग एक्स यानी कि वन अपॉन एक्स। इसके बाद एक्स प्लस वन का भी करना तो एक्स का वन और वन का जीरो प्लस एक बटा दो अचार है बाहर करा, ये लॉग एक्स तो हो जाएगा वन अपॉन एक्स यानी एक्स माइनस वन, और फिर एक्स माइनस वन का भी करना है तो वन माइनस का जीरो, ठीक है। इसके बाद माइनस अब मुझे करना है three log base e x plus two, तो ये तीन हज़ार पद है बाहर करा और लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स यानी एक्स प्लस टू, और एक्स प्लस टू का भी करना है तो एक्स का वन और टू का ज़ीरो, ठीक है। मैंने बताया था अचर पद है तो बाहर कर लेंगे, पहले फंक्शन देखेंगे, लेकिन उससे पहले घात देखते हैं तो घात है ही नहीं है, क्या इस पर घात है? नहीं है। फिर फंक्शन देखेंगे तो फंक्शन लॉग है तो वन अपॉन एक्स कर लिया, उसका भी सब फंक्शन एक्स प्लस टू, तो एक्स प्लस टू का वन, एक्स का वन और टू का ज़ीरो, ओके। इसके बाद माइनस इसका करना है तो इसका तो वन ही हो जाएगा, एक्स का वन हो जाएगा। तो यहाँ से आ गया one upon y d y upon d x is equal to, यहाँ से two upon x plus one आ गया, ठीक है। कितना आ गया? Two upon x plus one, थोड़ा सा समझते जाइएगा, प्लस यहाँ से आ जाएगा दोस्तों कितना, one upon two x minus one. ये जो लॉग वाले differentiation होते हैं ना बिल्कुल ईजी होते हैं, इसमें बिल्कुल भी दम नहीं रहता, बस आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए करना कैसे है। माइनस वन, ओके, समझ गए। अब देखिए, अब यहाँ से करना क्या, वाई को यहाँ भेजना है, तो d y upon d x is equal to y यहाँ चला गया, यहाँ से आ गया two upon x plus one plus one upon two x minus one minus three upon x plus two, okay, और माइनस का आपका ये वन हो गया। और वाई का वैल्यू यहाँ रखना होता है फाइनली, तो वाई का वैल्यू जो भी दिया था पहले तो मैं इतना नोट कर दूँ यहाँ पे, two upon x plus one plus one upon two x plus one minus three upon x plus two minus one, और ये वाई का वैल्यू आप रख देना। देखिए मैं दिखा देता हूँ क्या चीज़ है, ये है इतना वाई का वैल्यू पूरा, एक्स प्लस वन का स्क्वायर रूट के अंदर एक्स माइनस वन और अपॉन में एक्स प्लस टू का होल क्यूब इंटू ई पर power x, x x plus two का होल क्यूब ई पर पावर एक्स, ठीक है। तो मैंने ही रख दिया, चलिए ये हो गया d y upon d x का वैल्यू, ठीक है। देख लीजिए ये रहा पूरा क्वेश्चन का सॉल्यूशन। तो आई होप ये भी आपको समझ में आ गया होगा। देख लीजिए पहले हमने क्या करा, लॉग लिया, ये पूरा ए हो गया, ये बी, तो log a minus log b, फिर लॉग ए इंटू बी का लगाया तो log a plus log b minus, यहाँ भी लॉग ए प्लस बी होना चाहिए बट यहाँ माइनस होगा, ठीक है। इसके बाद इसके बाद हमारा जो वाई चला आ रहा था ना तो उसको रख लिया, ये आपका टू आगे आ जाएगा क्योंकि लॉग एक्स से बराबर एन बनेगा, तो ये इतना इसी तरीके से ये एक बटे दो होगा तो ये आएंगे, ये तीन आएंगे और इसका एक्स आएंगे, तो ये ये कैंसिल अपना जो है differentiation करा, तो यहाँ सबके आगे लगाया पहले तो डी अपॉन डी एक्स, फिर लॉग वाई का वन अपॉन वाई, वाई का d y upon d x, ठीक है। इसके बाद यहाँ अचर पद बाहर, लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स और एक्स का वन और एक का जीरो प्लस एक बटा दो बाहर, लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स, एक्स का वन और वन, वन का जीरो, माइनस था तीन बाहर किया, लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स, एक्स का वन, दो का जीरो और इसका वन ही रहेगा। तो यहाँ से आ गया दो बटा ये, यहाँ से आ गया one upon two x minus one minus तीन बटा एक्स प्लस टू माइनस का ये वन, और इस वाई को हम यहाँ लाए और इस वाई का वैल्यू रख दिया, ये देखिए।
ठीक है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट होता है और आई होप आपको ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए अब हमारा एक टाइप का क्वेश्चन जो है और बचा हुआ है इसमें, तो वो भी हम लोग जल्दी से जल्द जो है नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे और फिर हम सीरीज़ वाले क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है ना। कैसे क्वेश्चन पढ़ेंगे, सीरीज़ वाले क्वेश्चन। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप लोग Applied Mathematics के साथ साथ अदर सब्जेक्ट की प्रिपरेशन इस चैनल पर करना चाहते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, और दोस्तों के साथ बिल्कुल से शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों, थैंक यू।